Hello दोस्तों, अगर आपका मोबाइल बहुत स्लो चार्ज होने लगा है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल को 25 से 30 मिनट में फुल चार्ज कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी सीक्रेट सेटिंग बताऊंगा जिनको दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में अच्छे से अप्लाई कर लेते हो, अच्छे से फॉलो करते हो तो 110% आप अपने मोबाइल को सुपर फास्ट तरीके से चार्ज कर पाओगे। और दोस्तों ये जो सेटिंग है आपके सभी कंपनी के एंड्रॉयड फ़ोन में मिल जाएंगी, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों अब बात करते हैं वो कौन-कौन सी सीक्रेट सेटिंग है जिनको यूज करने के बाद आप अपने मोबाइल में fast charging Enable कर पाओगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले सेटिंग के बारे में। तो आपके मोबाइल में डेवलपर वाली सेटिंग ऑन होनी चाहिए। अगर नहीं होना है तो मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से डेवलपर वाली सेटिंग को ऑन किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना होगा। मोबाइल में सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट डिवाइस, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वर्जन, इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बिल्ड नंबर पे सेवन टाइप दबाना है, ठीक है। तो मेरे फ़ोन में मैं पहले से ऑन करके रखा हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे इनेबल करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपके फ़ोन में मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप यहाँ पे सर्च बॉक्स पे क्लिक करोगे इस तरीके से और यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च करना होगा डेवलपर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। जैसे दोस्तों आप इतना लिखोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपके सामने डेवलपर वाली जो सेटिंग है आ जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये इजीली ऑन कर दी है मैंने पहले, तो आप भी जैसे मैंने अभी आपको बताया है उस तरीके से ऑन करोगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है, बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाना है। इसके बाद थोड़ा सा आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, तो यहाँ पे आपको मिलेगा डोंट कीप एक्टिविटीज़, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये ऑफ करके रखा है, तो आपको भी अपने फ़ोन में कुछ इस तरीके से ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक और सेटिंग मिल जाएगी बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, तो इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है नो बैकग्राउंड प्रोसेस, ठीक है। इस पर क्लिक करने से दोस्तों आपके जो बैकग्राउंड में बहुत सारे एप्लीकेशन रन करते रहते हैं, जिससे दोस्तों आपकी बैटरी भी कंज्यूम होती है और कहीं ना कहीं दोस्तों आपकी जो चार्जिंग है वो भी स्लो हो जाती है। तो इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं अपनी नेक्स्ट सेटिंग के बारे में। ये काफ़ी कमाल की सेटिंग है और मैं आपको बता दूं जो चौथे नंबर की सेटिंग है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको तो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है।
तो दोस्तों आपको फिर से इस तरीके से अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों जैसे ही आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस सेटिंग दिखेगी लोकेशन, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में ये ऑन होगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलेगी पोजिशनिंग कंट्रोल, ठीक है। तो आपको आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में दो सेटिंग दिखाई देगी, WiFi scanning and Bluetooth scanning, ठीक है। तो इन दोनों सेटिंग को आपको ऑफ कर देना है, क्योंकि दोस्तों ये जो सेटिंग है आपकी जब रन करती है तो आपकी बैटरी भी कंज्यूम करती है और दोस्तों आपकी चार्जिंग भी स्लो कर देती है। तो इनको आपको तुरंत से ऑफ करके रखना है, ठीक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपनी तीसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में। तो इसके लिए दोस्तों आपको बैक आना है और आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आपके लोगो पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से क्लिक करोगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिल जाएगी, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। और सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जनरल पे क्लिक करना है। जनरल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कई सारी सेटिंग्स दिखेंगी, जैसे कि आप देख पा रहे होगे। तो यहाँ पे आपको मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंस, ठीक है, इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कई सारी सेटिंग्स दिखेंगी। तो आपको यहाँ पे मिलेगी ऑटो अपडेट ऐप्स, ठीक है, इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक करके डन कर देना है। इस सेटिंग से दोस्तों आपके फ़ोन में कई सारे एप्लीकेशन ऑटो अपडेट होते रहते हैं, वो भी अपडेट नहीं होंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपकी जो बैकग्राउंड में ये जो एप्लीकेशन अपडेट होने की वजह से दोस्तों आपकी जो बैटरी है काफ़ी स्लो चार्ज होती है, ठीक है। तो अब दोस्तों हम बात करते हैं अपनी चौथी इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में, जो कि काफ़ी कमाल की सेटिंग है। अगर दोस्तों आपको अपने मोबाइल को फास्ट चार्ज करना है, बहुत जल्दी चार्ज करना है, तो मैं आपको बता देता हूँ एक ज़बरदस्त ट्रिक, ठीक है। तो दोस्तों जैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल को चार्जिंग पे लगाते हो तो आपको यहाँ पे फ्लाइट मोड को ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से दोस्तों आपके मोबाइल में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी और कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा, जिससे दोस्तों आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं अपनी पांचवी और इम्पोर्टेंट सेटिंग के बारे में। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल में फ्लाइट मोड नहीं लगाना चाहते तो आप अपने मोबाइल को कैसे फास्ट चार्ज करोगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना होगा। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग दिखेगी बैटरी, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा पावर सेविंग मोड, ठीक है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको सिंपली ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में कई सारे सेंसर जो रहते हैं वो ऑफ हो जाते हैं जब भी दोस्तों आप अपने पावर सेविंग मोड को ऑन करते हो।
तो इस केस में दोस्तों आपके मोबाइल की जो बैटरी है काफ़ी तेज़ी से चार्ज होगी और लगभग 25 से 30 मिनट या फिर कुछ और थोड़े ज़्यादा समय में आपकी बैटरी जो है फुल चार्ज हो जाएगी। अगर दोस्तों आप इन सारी सेटिंग्स को अच्छे से फॉलो करते हो तो 101% आपका मोबाइल फास्ट चार्ज होने लगेगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें, जिससे दोस्तों फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले।